पिक्सल प्लस एवाई का एक लेटिस्ट अपडेट आ चुका है हमारे रेटमी के नोट 11 डिवाइस के लिए और इसे यूज करते वे हो चुके हैं वन डे और भाई ये रोम रियले में काफी इंपरेसिव मुझे लगा है और आज की इस वीडियो में इस से रिलेटिर आपको मैं सारे जिन काई दूगा कि कैसे इसे यूज करना है सा ganze क्या कस्टुमाइसान ईंट गेमिंग इक्ष्पिरियंस देखने को मिलता है ये काफी हद तक close to pixel experience या pixel experience प्लस आप कह सकते हो उसके पास ही रहता है और भाई जो performance है न वो इस वार आपको काफी better टेखने को मिलेगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और अगर आपको पसंद आता है तो या like कर देना और ऐसी regular वीडियो और चाहिए note 11 से related तो मेरे दोनों चैनल को subscribe करना है क्योंकि कुछ रोम के review मैंने और एडि सेकेंड चैनल पर कर दिये हैं आपने नहीं देखाये थी यार देख लो क्या पता आपको चैनल के बारे में पता ही नहीं और आप सोचो कि भाई रोम का review क्यों नहीं आ रहा है तो भाई आ गया है चेक करो आपको 12 भी लिखाओ मिलता है तो confuse मत होना यहाँ पर यह है 4.6 का update जिसमें आपको device name देखने को मिलता है maintainer name देखने को मिलता है और latest यहाँ पर 5 June का security patch है प्रिफ का kernel यूज किया गया है multi users account जो कि आप यूज करते हो तो यूज कर लेना और इस रोम का review में first time करना हो अपने दोनों channel पर से किसी पर भी तो यहाँ पर detail में वीडियो मिलेगा उसके बाद यहाँ पर backup, live translation, time and date, language input वगर आपको तेखने को मिल जाता है और साथ से साथ यहाँ पर आपको update मिलता है ज तो gaming के time में आपको apps meter वगर है जो देखने को नहीं मिलेगा तो यह छोटी सी कमी मुझे खली है लेकिन कोई बात ने उसके लावा बहुत कुछ plus point है यहाँ पर privacy वोई android 2 आपको मिल जाएगा security के अंदर आपको देखने को मिलता है Flock जो कि हमारा काम कर रहा है और face unlock और finger print हम बात में दिखाऊंगा मैं यहाँ पर आपको मिलता है Wallpaper & Style जो कि काम कर दार और सारे features दिये गए हैं और wallpaper collection की बात करें तो सारे आपको pixel वाले wallpapers मिल जाते हैं तो आपको जो भी wallpaper यूज करना है ना भाई यूज करो या फिर अलग से डाल के यूज करो या आपके उपर depend कर आने वाला है बाकी यहाँ पर आपको मिलता है display जिसके अंदर auto brand हमारा working है यहाँ पर lock screen से related सारे options आपको मिलते हैं जैसे कि always on, double line clock यहाँ पर device control, music covered art, visualizer और बाकी other options इसके बाद आपको देखने को मिलता है dark mood जो कि आप से dual कर सकते हो इसके बाद आपको मिलता है night light और live display ज हमारा अलग है और यहाँ पर display color manage करने का option देखनी को मिलता है तो दोनों के एक मत समझ लेना उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा allow window level blur, tap to wake up, tap to sleep, whack on plug, full screen app और auto app refresh rate जो कि आप हर एक single application के लिए 16, 90 या default पर set कर सकते हो तो यह भी चीज़ आपको यहाँ पर जो मिल जाती है अनादर आता है हमारा sound का profile और यह आपके लिए काफी मज़दार होने वाला है क्योंकि यहाँ पर आपको जो skin suit sound मिलता है वाइब rate inductor call के लिए आपको मिल जाएगा पर sound control भी आपको यहाँ पर मिलता है और सबसे मज़दार चीज़ है डॉल्वी जी हाँ डॉल्वी यहाँ सेटिंग के comparison में इसके icon तो है different है जो के location का privacy का setting यहाँ पर आपको log का option देखने को मिलता है security के अंदर यहाँ पर face का option है यहाँ पर campus वगेरा है तो इस तरीकी सेटिंग icon change-change है जो की सही लगा और यहाँ पर batty जितना ही मैंने use किया वो मुझे भी काफी अच्छा खासा ल अगे रहे और यहाँ पर इसके extra customization आपको मिलेंगे यहाँ पर में screenshot क्लिक करते हैं तो आपको screenshot working देखने को मिलता है जहाँ पर आप देखो बहुत सरा options दिए गए इडिट का rename का captures वगेरा का तो काफी लंबा सा यहाँ पर setting आपको सामने दिखाए देता है जो कि आपके screenshot से related रहता है और किसी भी बड़ी पेज़ काफी screenshot असान ही से जो यहाँ पर ले सकते हो जो कि यह भी मुझे काफी perfect लगा है और इसकी extra setting का अंदर आते हैं तो इसका layout इसका थोड़ चेंज है but really में थोड़ डिफरेंट रहता है कोई बात नहीं बाद में बदल जाएगा और यहा यहाँ पर custom color वगर है जो change कर सकते हैं यहाँ पर टैप करके तो जैसा भी color चाहिए पूरे system का आप without wallpaper चेंज के वे यूज कर पाओगे बागी यहाँ पर आपको मिलता है font का setting जहां पर जो भी आपको fonts अच्छे लगते हैं वो आप यहाँ पर select कर लो और उस बार पूरे system प बैटरी, clock, mic inductor और यहाँ पर आपको टेखने को मिलता है 4G, LTE, network और दोनों को combine करने का option यहाँ पर वोल्टी और वो Wi-Fi के icon यहाँ पर आपको मिलेंगे quick setting जहाँ पर keyways, footer, text वगेर आपको टेखने को मिलता है battery estimate और बाकी अधर चीज़े मिलेगी another आपको मिलेगा button कोई भी button चाहो तो यूज कर सकते हो और यहाँ पर full screen gesture आपको मिलता है और साथ-चार long swipe पर क्या रखना है action वो भी चीज़ आप यहाँ पर set कर सकते हो जैसे कि मैंने long swipe पर recent डाल रखा है ता आप जो चाहो वो आप यहाँ पर set कर लेना another यहाँ पर आपको देखने को मिलता जेस्टर जहां पर back tap पर आपका जो भी action रखना चाहते हो वो काम कर जाएगा यह मुझे पसंद नहीं आता क्यूंकि नर्मली बिना फालतु के काम करते रहता है ना iPhone में धंग से काम करता है ना Pixel device में धंग से काम करता है ना यहाँ पर MIY यानि काम करता है ऐसा नहीं करता है फोन को रखो तो active हो जाएगा फोन को ठाओ तो active हो जाएगा pocket में active हो जाएगा दिमाग कदधा ही हो जाता है कई बार बाकि यहाँ पर आपको मिल जाता है वही screen shoot का option और playback control जिसका preview यहाँ पर नहीं देखनी को मिला है तो उमीद करते हैं बार में यह add हो जाएगा lock skin के अंदर आपको देखनी को मिल जाता है जो कि force, small clock, charging information, tap to sleep और notification के अंदर आपको मिलता है calling related vibrate का features जबकि यहाँ पर गूगल डाइलर दिया गया है तो आपको वही code recording मिलने वाला है गूगल वाला और बाकि vibrate मिल जाएगा बाकि यहाँ पर आपको देखनी को मिलता है game space जो कि उधर दिखाई नहीं दियाता है कहीं पर भी लेकिन यहाँ पर भाई छुपा हुआ है इसके अंदर जहां से आप gaming को add कर सकते हो जो भी game आप यूज करना चाहते हो या applications वगेरा उसके बार आपका यह जो game space आपके सामन कर पाऊगे gesture disable कर सकते हो और बाकियादर option है यहाँ से आप tap architect screenshot क्लिक कर पाऊगे अपने gaming का या जो भी application पर इसे add करते हो उसके बार यहाँ पर screen recorder मिलता है जिसमें कई सारे options दिये गए जो कि आप यहाँ पर use कर पाऊगे और यहाँ पर PCB run करता रहता है तो यह game space मुझे रि देखनी को मिलेगी अगर हम edit पर आते हैं तो और भी कई सारे shortcut दिये गए हैं जिनका use अगर आपको है तो drag करके आप बाहर ला सकते हैं उसका यूज कर पाऊगे अब बात करते हैं इसके performance क्या कुछ हमें देखनी को मिल जाता है तो default आपको normal वाला ही camera देखनी को मिलेगा ब अगर आप कोई भी video या gaming या कुछ भी चीजे use करते हो जिसका sound आ रहा है तो यहाँ पर जब भी आप volume control करोगे हो जाब भाई open तो जैसा कि मैंने यहाँ पर इसे on कर दिया है तो volume control पर इसका icon आपको जो definite को मिल जाएगा जिसवा डैकली apps के sound को control कर सकते हो तो यह चीज मु मैंने left किया तो morning में या जाता है 23 याने full night में 2% का battery drop है और sim card डला हुआ था जो कि काफी सही है कोई जाला drop वगरा यहाँ पर रेखने को नहीं मिलता अनादर यहाँ पर charging speed के बात के तो काफी सही लगा जो कि 29 पर 33% तक charge होता है तो charging speed आपको काफी अच्छा रेखने को मिल जाएगा और यहाँ पर gaming में आपको मिलता है 90 fps जो की gameplay में आपको पदा चलेगा कि कितना fps हमें देखने को मिला तो चलिए थ्वास हम गेंप्ले भी देख लेते कि कैसा हमारा है जो gaming यहाँ पर होता है यहाँ आप देख सेटिंग 90 fps मिल जाता है और gaming डिसूट में डाल रख अब देखते हैं एक प्याइस वगरा कितना मिलता है और gaming कितना स्मूध हो पाता है ऐसे एक और मैंने और प्ले कर लिया है और भाई रियली में मुझे काफी मजा आया है काफी अमेजिंग सा gameplay देखने को मिला मुझे कि आप कि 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 प्रुआ कि प्रुआब कि कि तो प्रुटी कि कि यार इस वारा गेम बहुत बेकार रहा लेकिन एप्यस आप देख रहे होगी हमेंसा 80 90 80 90 ऐसे कुछ देखने को मेर रहा था जो कि काफी सही लगा और इसके पहले जो मैंने गेमिंग किया था ना बीडावड एप्यस मीटर के यहार मजा सा आ गया था उसमें तो इसका विफावड क्लिप मैंने आपको बीच में दिखाया होगा तो यहार गेमिंग काफी स्मूध है और काफी बेटर है इसके डिफॉल्स सेटिंग के कंपरेजन में क्योंकि डिफॉल् पॉटल जो कि on नोर्मल तरीके से यूज किया गया है को भी प्रॉफाल में में यहां पर यूज नहीं किया था इसे चेक करने के लिए तो यहां पर जो रिजल्ट आया है वह है हमारा कितना है आपका यूज करते हुए और भाई ये वाल पेपर वगएरा आप चाहो तो ले लेना अपने टेलिग्राम वगएरा से वहाँ पे मिल जाएगा और ये जो जुवारत रिजल्ट जो आपको दिखाई देरा है जो कि 82 का आया है इसमें भी सेम मैक्स और मिनमम वगएरा है ये जो बस यही था पूरा का पूरा डिटेल और रुमीद करता हो कि ये अपडेट आपको भाई रियल में काफी अच्छा लगवा क्योंकि मेरे तरफ से ये highly recommended है आप लोगों को अगर आप ए गेमर्स हो या आपको बैटरी पसंद है ज्यादा या फिर आपको है जो आई नॉर्मल का method भी follow कर सकते हो इसके लिए या फिर टी डूलारपी से भी flash कर सकते हो तो दो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्राइब मिलेगा एक साइड लोड मैठेड होने वाला है और एक टी डूलारप यानि और इंज फॉक्स होगे राका तो दोनों में से जो भी आप method पसंद करते के लिए आप असानी से इंस्टॉल कर पाऊगे और आपको कोई परसानी नहीं होगे सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए भाई थांक्स वर वाचिंग टाइटा बाई बाई